ये सामने वाली दिवार पे भी गोलियों के निशान है और इधर वाली जो दिवार है इस पे भी गोलियों के निशान है पुलिस ने इनको निशान लगा के कवर कर रखा है और इस तरह के पोस्टर लगे हुए यहाँ पे जस्टिस फोर सिद्धु मुसे वाला यहाँ पे भी जवार का गाउं में हूँ जो मांसा के पास में है और इसी गाउं में वो हादसा हुआ था जिससे पूरा देश शोक में पढ़ गया था दोस्तो रात में दिल्ली से ट्रेन पकड़के मैं मांसा पहुच गया था और अब सुबा सुबा इस जवार के गाउं में पहुच गाउं अभी सईसे 8 भी नहीं बजे दोस्तों यहाँ के लोग पता नी क्यों मुझे अलग नजर से देख रहे हैं मैं समझ नहीं पा रहा यह है पंजाब मानसगा जवार के गाउं मोसे वाला कांड से ये गाउं काफी चर्च में आ गया था ये अंदर गाउं में रास्ता जा रहा है सोमसाम रास्ता है दोस्तो ये वही रोड है जहांका वो CCTV वीडियो वायराल हुआ था इसमें सिद्धु पाजी की गाड़ी जाते वे दिखाई दी ती और जो अटैक करने वाले थे उनकी गाड़ी भी इसी कैमरे में कैद होई थी और यहां से आगे से दिखाता हूँ यहां से गाड़ी ने लेफ्ट लिया था तो कैमरे में सिरफ यही तक की वीडियो थी और यहां पहुँचते ही सिद्धु मूसे वाला के उपर अटैक हो गया था दोस्तों यह मंदिर की दिवार है और इसमें सिद्धु पाजी के यह फोटो लगे हुए है और यहां पहर यह गोलियों के निशान है देखसकते हाँ दो गोलियों के निशान है यहाँ के हर खंबे पे सिद्धू पाजी के पोश्टर लगे हुए है और इसी खंबे के सामने यह दिवार है दोस्तो इस दिवार में यह दो गोली के निशान है और निशान के ऊपर एक और निशान लगा के इस पूरे एरिया को फ्रेमिंग करके कवर कर रखा है और नीचे की दोस्तो हो यह वो रोड है जहाँ पर वो गोलिया आके लगी थी ह्यांपे पाजी के पॉस्टर लगे हुए है और गोलियों के निशान को पुलिस ने कैसे कवर कर रखा है आप देख सकते हो और नीचे की तरब यह अपी निशान है यह वाला जो गोली का निशान है यह पिलर में है यह देख सकते हैं उपर की तरफ यह पिलर है और यह जो निशान है यह इट में है यह बिलकुल पार है मंदिर के अंदर तक दोस्तों क्या खोफनाक मंजर होगा वो और ये पंजाबी में नीचे की तरफ कुछ लिखा हुआ है यहाँ पर डेट ओफ बर्थ और डेट ओफ डेट लिखी हुई है यह 11.6.1993 को इनका जनव हुआ था और 25.2022 को वो हादसा हुआ था जिससे पुरा देश सद्वे में आ गया था अब मैं आपको एक और दिवार दिखाता हूँ उस पर भी गोलियों के निशान है देखिए दोस्तों इस दिवार पर भी बहुत सारे गोलियों के निशान है यह देख सकते हो दो निशान यहां पर है एक यह है एक यह है एक यह है एक वो है और उधर भी एक है करीब साथ निशान है यह गोलियों के इनको पहले वाइट कलर से कवर कर रखा था बाद में इनके ओपर रेड भी एक कलर लगा दिया है यह घर की दिवार है और वो दूसरी प्रवाली मंदिर की दिवार थी, दोस्तों ये जो गोली के निशान है ना, यहां के लोकल लोग इन निशान को देख देखके 29 मई को याद करते हैं और यह गोली के निशान आज भी वैसे के वैसे ही है और दोस्तों यह वो जगह है जहांपे सिद्धु पाजी की गाड़ी रुकी थी इस जगह को निशान लगा के cover कर रखा है और यहाँपे जो है नै यह निशान बाद में लगाय गाए थे पहले यहाँपे सिरफ यह जो आप देख रहे हो red color का यह निशान था जब यह निशान मिटने लगा फिर यहां पर यह वाइट कलर की पट्टी बना के इस पूरे एरिये को कवर कर दिया ताकि यह यादगार बना रहे और सामने की तरफ वो दिवार है जहां पर गोलियों के निशान है अब जब भी कोई इस रोड से जाता है तो इस निशानों को रेट हो सकता था यहां पर आते टाइम जब मैं लोगों से एड्रस पूछ रहा था तो बड़े प्यार से एडरस बता रहे थे और मुझसे पूछ रहे थे कि आप कहां से आया हो जब मैंने बताए मैं दिल्ली से तो मुझे नास्ते के लिए इन्वाइट कर रहे थे बोले द अगली वीडियो में मैं आपको सिद्धू पाजी की हवेली दिखाऊंगा इस वीडियो को शेर कर दो यार